नमस्कार, NewsClick में एक बार फिर से आपका स्वागत है। एक तरफ जब पीएनबी घोटाले और नीरव मोदी की बात चल रही है तो साथ ही साथ दो रथ यात्राएँ निकाली गई हैं जो पूरे देश को कवर करते हुए एक उद्देश्य के कारण निकाली गई हैं भाजपा द्वारा, विश्व हिंदू परिषद और RSS द्वारा, और आज हम उस पर चर्चा करेंगे। उस पर चर्चा करने के लिए उर्मिलेश जी हमारे साथ एक बार फिर से हैं। उर्मिलेश जी, NewsClick में आपका फिर से स्वागत है। तो चारों तरफ इस समय नीरव मोदी की बात चल रही है, पीएनबी घोटाले की बात चल रही है, और ये भी पता चला है कि मतलब ये एक पीएनबी का घोटाला नहीं है, उससे कहीं बड़ा घोटाला है, कई बैंक्स इसमें इन्वॉल्व हैं। बस शांति से एक तरफ रथ यात्राएँ भी निकाल दी गई हैं, दो रथ यात्राएँ। इस मौके पे, इस समय पे इन रथ यात्राओं का मकसद क्या है और निकाली क्यों गई हैं?
बहुत दिलचस्प बात है और यही आ, मैं समझता हूँ कि भारतीय जनता पार्टी और संघ परिवार की राजनीति को समझने का एक एक जरिया भी हो सकता है। आई I mean mean, ये तरह तरह के मुँह तरह तरह के सुर ऐसा लगता है कि इनके पास इतने मुँह इतने चेहरे इतनी बातें इतनी ध्वनियाँ हैं कि कभी कुछ कहते हैं कभी कुछ कहते हैं कभी कुछ करते हैं कभी कुछ कराते हैं। आई I mean mean, देखिए सबसे अधिक इस देश में आधुनिकता की बात करने वाले अर्थतंत्र में और बाज़ार के क्षेत्र में इस वक्त हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री जी हैं। डिजिटल इंडिया कैशलेस इकॉनमी न जाने कितनी सारी बातें यूआईडी आधार को जिस तरह वो एग्जीक्यूट करा रहे हैं, एक तरह से जबरन थोप रहे हैं भारतीय समाज पर, वो अलग कहानी एक है। लेकिन आधुनिकता, टेक्नोलॉजी कैसे सिर्फ और सिर्फ उनके नारों में है, कैसे सिर्फ आ, आ, इस जो इस तरह की जो सियासत करने वाले लोग हैं उनके लिए एक हथकंडा बनी हुई है और समाज को न तो ट्रांसफॉर्म किया जा रहा है न समाज को बेहतर दिशा में आधुनिक दिशा में ले जाया जा रहा है। तो आधुनिकता और टेक्नोलॉजी की सारी बातें कैसे झूठी हैं कैसे फर्जी हैं इसकी मिसाल आप अयोध्या से निकली रथ यात्रा से देख सकते हैं। आप सवाल यह है कि इस वक्त रथ यात्रा क्यों? दूसरी रथ यात्रा एक और निकाली गई वो इंडिया गेट से। इंडिया गेट जहाँ आमतौर पे लोग केवल एक देशाटन के लिए पर्यटन के पर्यटक दूर दूर से आते हैं देखने के लिए कि कौन सा स्मारक है। और वहाँ से आप निकाल रहे हैं क्या भाई ये तो देश के डिफरेंट कोने से माटी पानी और तमाम इस तरह की चीज़ें ले आई जाएँगी और इससे राष्ट्र की जो सुरक्षा है जिसको अंदर और बाहर दोनों ओर से खतरा है वो ये कह रहे हैं कि अंदर से भी खतरा है बाहर से भी खतरा है। अंदर किससे खतरा है ये वो बताएँगे और बताते ही रहते हैं। और उसके लिए अलग से रथ यात्रा है। तो ये जो रथ यात्राएँ हैं मुझे लगता है कि भारतीय समाज को फिर एक तरह सा एक तरह उस दौर से गुजारने की कोशिश है जो हमने कभी शिला यात्रा के दौरान देखी थी जो हमने आदरणीय लाल कृष्ण आडवाणी जी जो अब मार्गदर्शक मंडल में शरीक कर दिए गए हैं, उनके दौरान देखी थी। क्या क्या हादसे हुए, किस तरह का ध्वंस हुआ, किस तरह का टकराव, किस तरह का दंगा फसाद हुआ, वो सब हमने देखा है। हाँ, ये ज़रूर हो सकता है कि बिल्कुल उसका हूबहू नक्शे कदम पर यात्राएँ ना हों, क्योंकि संघ परिवार बड़ी चालाकी से जैसे जैसे कोई ठहरे हुए पानी में एक कंकड़ डालता है देखने के लिए कि कैसी लहरें उठ रही हैं, कई बार वो प्रयोग भी करते हैं कि इस तरह की यात्राओं का कोई आ, आ, लोगों पर असर हो रहा है कि नहीं। मेरी जो जानकारी है कि जो अयोध्या से राम राज्य बनाने के लिए यात्रा निकली है उसका असर नहीं हो रहा है। वाराणसी वो रथ यात्रा कुछ दिन पहले पहुँची थी और वहाँ लोगों ने उसका कोई न तो खैर मकदम किया न कोई नोटिस लिया। हाँ, अखबारों में खबरें ज़रूर छप रही हैं, क्योंकि अखबारों पर जाहिर है बाज़ार के हिसाब से, सियासत के हिसाब से कब्जा एक तरह से कर लिया है लोगों ने मीडिया के मुख्य धारा के हिस्से पर। तो ये रथ यात्राएँ बुनियादी तौर पर मेरे को लगता है कि 2019 के जो आम चुनाव हैं उनके उनको निशाना बनाती हैं, उनके लिए प्रेरित हैं।
जब अगर हम पिछली रथ यात्राओं को देखें, जब आडवाणी जी ने निकाली थी तो वो माहौल अलग था, ऑपोजिशन में थे, नई पार्टी बना रहे थे उस समय, ऑपोजिशन में भी नहीं थे, दो से कुछ, दो या दो से कुछ अधिक सीटें थी उनकी। पर अभी जो भाजपा है वो सरकार में है, तो ये कहाँ तक संवैधानिक है कि वो इस तरीके की यात्रा निकालें और एक इस तरीके का पोलराइजेशन क्रिएट करने का कोशिश करें?
देखिए, अनप्रेसिडेंटेड है। आप आप बिल्कुल सही कह रहे हैं कि इस समय सत्ता में है। अभी मैं इंडिया गेट से वो तस्वीर देख रहा था जो उस दिन अखबारों में छपी थी। मुझे नहीं मालूम था उस दिन जब ये रथ यात्रा निकाली जा रही थी, तो मैंने देखा कि राजनाथ सिंह जी उसे झंडी दिखा रहे हैं, और हरी झंडी नहीं थी, क्योंकि हरी झंडी तो कोई और प्रतीक बन जाती, वो भगवा झंडी दिखा रहे हैं उस रथ यात्रा को निकालने के लिए। अब भारत का गृह मंत्री, इंटीरियर मिनिस्टर, जिसे भारत के अंदरूनी मामलों में एक तरह से सुरक्षा का मंत्री माना जाता है, वो एक ऐसी रथ यात्रा निकाल रहा है जो कुछ भी खुराफात कर सकती है या नहीं अगर करती है तो भी एक गैर कानूनी किस्म की। आप क्या कर्नाटक से आपने परमिशन ली है, कर्नाटक शासन से? क्या केरला से आपने इसकी अनुमति ली है? क्या तमिलनाडु से अनुमति ली है इस रथ यात्रा निकालने की? आप इसको हर जगह भेज रहे हैं। सवाल इस बात का है कि आप एक रथ यात्रा निकाल रहे हैं जिसका मकसद राष्ट्र की रक्षा है, तो आपको सेना पर भरोसा नहीं है, आपको अर्धसैनिक बलों पर भरोसा नहीं है, आपको अपने जो स्टेट मशीनरी है उस पर भरोसा नहीं है। तो राष्ट्र की रक्षा के लिए एक समानांतर कार्रवाई, एक प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन की कार्रवाई को रक्षा मंत्री भगवा झंडी दिखाकर रवाना कर रहे हैं। मुझे लगता है कि ये अनप्रेसिडेंटेड है भारत के कॉन्स्टिट्यूशनल हिस्ट्री में। और दूसरी बात कि मुझे तो ये लग रहा है कि कहीं ना कहीं इसके पीछे, देखिए देश में सरहद पर इस समय क्या चल रहा है आप सब जानते हैं, पूरा देश जानता है। इस वक्त जो कि ये कहते थे कि हम आएंगे तो हम छक्के छुड़ा देंगे, और सरहद पर सर्वाधिक जवान भारत के इस वक्त मारे जा रहे हैं और वे सारे जवान गरीब किसानों के बच्चे हैं या आम मजदूर के बच्चे या लोअर मिडिल क्लास के घरों से गए हुए लोग हैं। इसके अलावा कश्मीर में नौजवान मारे जा रहे हैं उग्रवाद के नाम पर या पत्थरबाज के नाम पर। आप लोगों को समझाने बुझाने के बजाय, आप लोगों के बीच में एक सौहार्द कायम करने के के बजाय, जो मैं समझता हूँ कि पहले बेहतर स्थिति कश्मीर की थी, सर्वाधिक खून खराबा आज हो रहा है। लेकिन ये एक युद्धोन्माद मचाए हुए हैं। सर्जिकल स्ट्राइक एक नया शब्द है, जब कुछ होता है कहते हैं हम सर्जिकल स्ट्राइक कर देंगे, लेकिन सर्जिकल स्ट्राइक के बाद तो हत्याएँ और बढ़ी हैं। कश्मीर के अंदर भी इनकाउंटर्स हो रहे हैं या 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 जवानों पर हमले हो रहे हैं और सरहद पर पाकिस्तान और भारत के बीच भी हो रहा है। तो मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं युद्धोन्माद को ये धर्मोन्माद धर्मोन्माद से जोड़ रहे हैं। धर्म का उन्माद और युद्ध का उन्माद दोनों का एक तरह से कन्वर्जेंस ये चाहते हैं और ये बहुत खतरनाक स्थिति है।
आपने बात किया कि सेना पे इन्हें भरोसा है कि नहीं, मोहन भागवत के स्टेटमेंट को तो सभी ने सुना ही कि वो आर्मी को छः महीने लगेंगे, हम तीन दिन में तैयार कर देंगे। तो क्या मतलब एक ये कोशिश जो है, RSS लगातार कह रहा है 2022 तक हिंदू राष्ट्र घोषित कर देंगे, और एक ये उस उस एजेंडे के तहत एक प्राइवेट मिलिट्री तैयार करने का भी ये जरिया आप देखते हैं इसे?
बहुत ख़तरनाक वो बयान था क्योंकि लेकिन लेकिन बहुत अजीब बात है कि भारत के जो बहुत महत्वपूर्ण या जो जो मेन स्ट्रीम के या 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 जो बड़े राजनीतिक दल हैं विपक्ष के, उन्होंने उसको शायद उतनी तवज्जो नहीं दी। शायद उनको ये लगा होगा कि इसको तवज्जो देने से बेवजह उनको प्रचार मिलेगा, लेकिन मैं समझता हूँ कि वो एक खतरे का बहुत बड़ा बिगुल था, खतरे की एक घंटी थी जिस तरह की बात उनके मुंह से निकल गई। और शाखा या RSS के जो चीफ हैं उनके मुंह से कोई बात अनजाने में नहीं निकलती, कोई वो शिशु नहीं है, वो बहुत ही मैच्योर्ड आदमी है और मैच्योर ढंग से ये काम करते हैं लोग। कोई भी अगर इमेच्योर भी काम करना होता है तो उसके पीछे एक मैच्योरिटी इनके अंदर होती है। तो मैं समझता हूँ कि बहुत कैलकुलेटेड था, लोगों को बताने का था कि हमारे पास एक पैरेलल मिलिशिया, आई मीन जिस तरह से बिहार के गांव में, छत्तीसगढ़ के इलाकों में बहुत सारी प्राइवेट आर्मीज काम करती हैं, उसी तरह से वो बता रहे हैं कि हमारे पास उससे ताकतवर आर्मी और देश की सेना से ज़्यादा मुस्तैद आर्मी है जो तीन दिन या छः दिन में तैयार हो जाएगी, तीन दिन में तैयार हो जाएगी, उसको तैयार होने में कई महीने लग जाएंगे। इस तरह की बात बाद में कोई खंडन करने आता है RSS का आदमी, क्योंकि लगा कि अरे ये तो क्या बोल गए, क्या होगा इसका, ये तो असलियत सामने आ गई, तो फिर खंडन करता है नहीं नहीं इस तरह की बात नहीं की। लेकिन किस तरह की बात की, हमने पटना के जर्नलिस्टों से भी पूछा, मैं पटना में स्वयं रहा हूँ कई साल एक पत्रकार के रूप में, लोगों ने कहा हूबहू वही बोला जो छपा है, कहीं किसी ने डिस्टॉर्शन नहीं किया। और वैसे भी बिहार में इस वक्त पत्रकारिता में ऐसी स्थिति नहीं है कि RSS के चीफ कुछ बोलें और उसकी बात डिस्टार्ट कोई कर दे। राहुल गांधी बोलें, सीताराम येचुरी बोलें, कोई बात डिस्टार्ट करना चाहे कर सकता है, क्योंकि विपक्ष की परवाह मीडिया को उतनी आजकल नहीं है।
ये जो अयोध्या से Rath Yatra निकली है, इनिशियली आदित्यनाथ को उसे फ्लैग ऑफ करना था, वो आखिरी मोमेंट पे उन्होंने कहा कि मैं नहीं आ सकता। राम जन्मभूमि का मामला सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है और जल्दी उस पर भी हियरिंग है। इन दोनों के बीच में आप कोई संबंध देखते हैं?
बिल्कुल, और और देखिए खुदा न खास्ता मतलब जो अभी हमारे मुख्यमंत्री हैं उत्तर प्रदेश सरकार के, वो तो उनका जो पूरा का पूरा जो मठ है और मठ पर जो पहले मठाधीश हुआ करते थे आ, आ, वो तो बाकायदा उन्होंने एक तरह से अयोध्या में मस्जिद विध्वंस की योजना की शुरुआत की थी। और मैं ये बात कह रहा हूँ पंडित नेहरू के ज़माने की, उस वक्त उन्होंने शुरुआत की थी और उसकी एक तरह से विरासत जो है उनकी एक तरह से RSS ने, विश्व हिंदू परिषद ने और बजरंग दल ने एडॉप्ट किया। तो तो ये पुरानी कहानी है और योगी आदित्यनाथ जो हैं अपनी तमाम ऐसे ऐसे भी उनके पास संगठन हैं जो पहले से एक समानांतर ऑर्गेनाइजेशन के रूप में काम करते रहे हैं। कई बार RSS को लगता रहा है कि कहीं वो हमारी तरह का संगठन यूपी लेवल का न बना रहे हों। हिंदू वाहिनी उन्होंने बना रखा है। ये हिंदू वाहिनियाँ जितनी हैं सभी उसी पैटर्न पर काम करती हैं जिस पैटर्न पर वीएचपी, बजरंग दल और RSS काम करती है। तो ये बिल्कुल आपका सही कहना है कि एक तो ये दबाव, दूसरा कि मुझे ऐसा लगता है कि ये सब चीज़ें एक साथ हो रही हैं। आप कहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट में मामला चल रहा है, तो सुप्रीम कोर्ट अब तो उसकी सुनवाई बड़ी जल्दी जल्दी कर रहा है, फैसला ले चुका है। आपको सुप्रीम कोर्ट का इंतज़ार नहीं है फैसले के लिए। आपको कह रहे हैं कि एक तरफ आपने श्री श्री को भिजवाया है, श्री श्री वहाँ निगोशिएट कर रहे हैं। एक कहानी ये भी आ रही है कि किसी आ, मौलाना को कुछ रुपए देने की बात, कुछ ज़मीन देने की बात आई थी। हम नहीं जानते इसके बारे में, हम इसके बारे में कोई प्रामाणिक ढंग से नहीं कह रहे हैं, लेकिन जो मीडिया में बातें आई। और तीसरी बात कि आप बाकायदे दबाव डाल रहे हैं कि नहीं भव्य मंदिर तो बन के ही रहेगा। अभी फैसला नहीं आया लेकिन फिर भी मंदिर का पूरा ढांचा आपने बनवा रखा है, आपने उसको बस खड़ा करना है ज़मीन पर। तो मुझे लगता है कि इससे ज़्यादा निरंकुश आचरण, इससे ज़्यादा कोर्ट्स कचहरी से लेकर के और तमाम मान्य जो मूल्य और सिद्धांत हैं डेमोक्रेसी में, सबकी अवहेलना करना और कुछ नहीं हो सकता है। और ये सारे के सारे जो एलिमेंट्स हैं ये सब मिले हुए हैं और इनका जो मार्गदर्शन या इनका जो निर्देशन है वो कहीं एक जगह से ही होता है।
तो उर्मिलेश जी, अगर आपने जैसे कहा ये 2019 की तैयारी चल रही है, साथ ही साथ कर्नाटका में चुनाव आ रहा है जहाँ ये परिवर्तन यात्रा भी निकाल रहे हैं, स्पेशली जो कोस्टल कर्नाटका है जहाँ RSS का बहुत बड़ा इन्फ्लुएंस है। सवाल हमारे सामने ये है कि आखिर इससे लड़ा कैसे जाए, क्योंकि हमें याद है नाइन्टीज़ में क्या हुआ था, राम मंदिर के निर्माण के लिए इतनी बड़ी रथ यात्रा निकाली गई, बाबरी मस्जिद का विध्वंस हुआ। अब क्या ये मुद्दा फिर से ये उठाएँगे 2019 के पहले, तो इसका काउंटर क्या होगा?
भाई देखिए, इसका हमें मुझे लगता है कि जो देश के संविधान में यकीन करने वाली शक्तियां हैं वो बार बार गलती करती हैं। मेरा ये असेसमेंट है। वो ये कि इन्हें हल्के में लिया जाता है।
इन्हें ऐसा लगता है कि मान लिया जाता है कि आ, ये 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 इनको आइसोलेट किया जा सकता है चुनावी ढंग से। मेरे को नहीं लगता है कि चुनावी ढंग से इनको कमज़ोर किया जा सकता है, आइसोलेट किया जा सकता है। आप इनको चुनाव हरा सकते हैं, लेकिन समाज में जिन्होंने इन्होंने जो जड़ें बना ली हैं उनको चैलेंज करना, उनको चुनौती देना बहुत कठिन है और बगैर किसी बड़े आंदोलन या नवजागरण के ये संभव नहीं है। देखिए, आज़ादी की लड़ाई एक लंबी लड़ाई थी, उस लड़ाई में केवल एक कोई धारा नहीं थी, कांग्रेस ही केवल नहीं थी, बहुत सारी धाराएँ थीं। बाद के दिनों में समाजवादी धारा रही, वामपंथियों की धारा रही, तमाम रेडिकल्स की धारा रही। मुझे ऐसा लगता है कि इस वक्त भारतीय समाज में इनकी जो जड़ें हैं वो इसलिए ज़्यादा गहरी हुई है। देखिए, ब्यूरोक्रेसी आप देख लीजिए, मीडिया आप देख लीजिए, कारपोरेट जगत, तमाम क्षेत्रों में जिस तरह से इन्होंने शिकंजा कसा है और चूंकि इस लंबे दौर में जो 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 सकारात्मक ढंग से काम करने वाले लोग हैं, जो कॉन्स्टिट्यूशनल डेमोक्रेसी में यकीन करते हैं, जो सेकुलर डेमोक्रेटिक इंडिया के फ्यूचर के लिए कमिटेड हैं, उन लोगों का सांगठनिक कामकाज कमज़ोर हुआ है। और इस कमजोरी का फ़ायदा उठाकर इन्होंने बड़े पैमाने पर लोगों के दिमागों में जहर घोला है। नौजवान पीढ़ी में खासकर बेरोजगारी का मारा हुआ नौजवान तमाम कारणों से एक सकारात्मक दिशा लेने के बजाय नकारात्मक दिशा की तरफ गया है और ये बड़ा कारण है। विश्वविद्यालयों में जो लेफ्ट मूवमेंट या जो सोशलिस्ट मूवमेंट या जो सेकुलर डेमोक्रेटिक जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनका प्रभाव कुछ एक जगह है, लेकिन अगर व्यापक तौर पे भारत के नक्शे को आप झांकिए तो आप पाएंगे कि इनका प्रभाव बहुत सीमित है। और मीडिया के ज़रिए जिस तरह का जहर, और आप देखिए जो बड़े पैमाने पर न्यूज़ चैनल्स हैं और इंटरटेनमेंट चैनल्स साढ़े सात सौ आठ सौ के करीब बताए जाते हैं, बल्कि इससे भी ज़्यादा हो गए होंगे। तो ये ये जो चीज़ें दिखा रहे हैं, आपके बेडरूम तक ये जाकर प्रवेश कर गए हैं और वो एक ख़ास सोच दिखा रहे हैं और वो चीज़ें हर जगह प्रतिफलित हो रही हैं। ब्यूरोक्रेसी की, अब आप बताइए, उत्तर प्रदेश का डीजी स्तर का एक अधिकारी कहता है, संकल्प लेता है और कोई नोटिस नहीं जाता, कोई सरकारी सर्कुलर्स को नहीं मिलता। क्या आप इसकी कल्पना आज से 20 साल पहले, 15 साल पहले भी कर सकते थे? तो मुझे ऐसा लगता है कि इसको काउंटर करना सिर्फ एक चुनाव में इनका हारना नहीं है या किसी दूसरी फोर्सेज का जीतना नहीं है। जब तक ज़मीनी स्तर पर काम नहीं करेंगे, जब तक एक नवजागरण के लिए बड़ा व्यापक आंदोलन नहीं होता है, तब तक मुश्किल है। क्योंकि इन्होंने वाकई एक, एक, एक कहावत है कि भाई अगर आप लोगों के दिमाग में कूड़ा भरेंगे तो आप सुंदर अमृत नहीं पैदा करेंगे, आप जहर ही पैदा करेंगे। तो ये जहर पैदा कर रहे हैं।
समय देने के लिए धन्यवाद उर्मिलेश जी, और भविष्य में भी ऐसे कई मुद्दों पे हम आपसे लगातार चर्चा करते रहेंगे। शुक्रिया। न्यूज़ क्लिक देखने के लिए धन्यवाद।